दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो कंप्यूटर साइंस की पढ़ाई कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो सॉफ्टवेयर डेवलपर की जॉब पाने के लिए कोई ना कोई कोर्स कर रहे हैं और आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी जॉब भी लग चुकी है। दोस्तों, अगर हम बात करें सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री की, सॉफ्टवेयर डेवलपर रोल की, तो इस रोल के लिए कुछ ऐसी स्किल्स हैं जो आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए और उन स्किल्स पे आपका अच्छा कमांड होना चाहिए अगर आप सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जाना चाहते हो, सॉफ्टवेयर डेवलपर की जॉब पाना चाहते हो तो। दोस्तों, आज की इंडस्ट्री की अगर हम बात करें, सॉफ्टवेयर मार्केट की बात करें, तो हमेशा कुछ ना कुछ नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं जिनको आपको सीखना पड़ता है। उन टेक्नोलॉजीज के साथ साथ कुछ ऐसी स्किल्स हैं, ऐसी टेक्नोलॉजीज हैं जिन पे आपका कमांड होना चाहिए अगर आप जॉब के लिए जा रहे हो, इंटरव्यूज के लिए जा रहे हो और अगर आप चाहते हो आपका इंटरव्यू क्लियर हो जाए और आपको सॉफ्टवेयर डेवलपर की रोल मिल जाए। अगर इन स्किल्स के बारे में आपको नॉलेज नहीं है, अगर उनके बारे में नहीं जानते हो, तो शायद हो सकता है आप इंटरव्यू क्रैक ना कर पाओ या फिर उनका जो कोडिंग राउंड है, कोडिंग इंटरव्यू है, उसको भी आप लोग क्रैक नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों, मेरा नाम है कैश, मैं एक software engineer हूं और ऐसी ही वीडियोस लेकर आता हूं आप लोग के लिए जिसमें मैं ऐसी बातें आप लोग को बताता हूं जिससे आप लोग इंटरव्यूज आसानी से क्रैक कर सकते हो, ऑनलाइन कोर्सेज पा सकते हो और जॉब्स पा सकते हो। इसी सीक्वेंस में दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं छह ऐसी इसेंशियल स्किल्स के बारे में जो सॉफ्टवेयर डेवलपर को आनी ही चाहिए। अगर आप एक फ्रेशर हो और एज अ फ्रेशर जॉब लेने जा रहे हो तो आपके लिए तो समझ जाओ ये स्किल्स वरदान है। अगर इन स्किल्स के बारे में आपको नॉलेज नहीं है तो आपको जॉब मिलना मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले अपने पहले स्किल के बारे में बात करते हैं जो है डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम्स। दोस्तों, मैं हमेशा वीडियोस में बताया करता हूं कि हमें प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज में जॉब के लिए अप्रोच करना चाहिए और ये जो कंपनीज हैं इनका जो फेवरेट स्किल है वो है डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम। अगर आपका डेटा स्ट्रक्चर पे कमांड नहीं है, एल्गोरिदम्स पे कमांड नहीं है, तो आप लोग भूल जाओ कि आपको जॉब भी मिलने वाली है, क्योंकि ये जो कंपनीज हैं डेटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिदम के बिना तो इनका इंटरव्यू ही कंप्लीट नहीं होता है। इंटरव्यूज में हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ मैं कह सकता हूं, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपको डेटा स्ट्रक्चर से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, एल्गोरिदम से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपको इंटरव्यूअर के सामने डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम यूज करके क्वेश्चंस को सॉल्व करना पड़ता है। अगर आप सॉफ्टवेयर डेवलपर के लिए जा रहे हो, सॉफ्टवेयर डेवलपर रोल के लिए जा रहे हो, तो भाई डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम को रट जाओ कंप्लीटली, एकदम एक एक चीज आपको आनी चाहिए। Space complexity, time complexity, data structure and algorithms के बारे में और मैं आप लोग को बताऊं तो जैसे एरे हो गया, लिंक लिस्ट हो गया, ट्रीज हो गए, ये सारे जो डेटा स्ट्रक्चर्स हैं इनके बारे में आपको पढ़ना चाहिए। जो एल्गोरिदम्स हैं, सर्चिंग एंड सॉर्टिंग के एल्गोरिदम्स हैं, वो सारा कुछ आपको पढ़ना चाहिए। उनके टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, उनका स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, वो सारा कुछ आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों ये रहा अपना पहला स्किल जो था डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम। दोस्तों अब हम बात करते हैं दूसरे स्किल के बारे में जो है एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का नॉलेज। अगर आप सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जाना चाहते हो तो आपको जाहिर सी बात है जाके वहां पे आप कोडिंग करने वाले हो, प्रोग्राम्स लिखने वाले हो, उसके लिए एटलीस्ट एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आपका बहुत अच्छे से कमांड होना चाहिए। देखो कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप सीख सकते हो, वो आपके इंटरेस्ट पे डिपेंड करता है, जिस फील्ड में आप जाना चाहते हो, जिस फील्ड में आप जॉब लेना चाहते हो उस पर डिपेंड करता है। तो आप लोग कोई एक programming language, at least one programming language बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, बहुत अच्छे से सीख लेना। और दोस्तों प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखने का मतलब ये नहीं कि केवल दो सिंटेक्स याद कर लिया, हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम लिख लिया, आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आ गई। आपको उस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से अच्छे प्रोजेक्ट्स भी बिल्ड करने चाहिए जिसे आप रेज्यूमे में भी ऐड कर सकते हो। अगर मैं बात करूं कौन सा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको सीखना चाहिए, तो स्टैक ओवरफ्लो के एक सर्वे के हिसाब से जो फेमस या फिर बहुत वाइडली यूज्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं उनका लिस्ट आप स्क्रीन पे देख सकते हो। सबसे पहले है JavaScript, then H T M L, C S S, then S Q L, then Python. तो आप इस सीक्वेंस में भी देख सकते हो कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ज्यादा यूज हो रही है, कौन सी डिमांड में है, किसमें आपको अच्छे स्कोप है, किसमें अच्छी जॉब मिल सकती है, तो ये भी आप लोग चेक कर सकते हो। तो कोई एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप जरूर से प्रिपेयर कर लेना, उस पर प्रोजेक्ट बिल्ड कर लेना और उसको अपने रेज्यूमे में भी ऐड कर लेना। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक और चीज आप लोग को बहुत ही इंपॉर्टेंट बता देना चाहता हूं, वो ये है कि अगर आप सॉफ्टवेयर डेवलपर की जॉब पाना चाहते हो तो आप लोग ऑडिन स्कूल का full stack development course check कर सकते हो। सात महीने का ये ऑनलाइन कोर्स है जिसकी प्राइस भी बहुत ज़्यादा कम है और सात महीने में आपको अच्छे से जो भी डेवलपमेंट के कॉन्सेप्ट्स हैं वो सिखाए जाते हैं और पांचवें महीने से ही आपका प्लेसमेंट स्टार्ट हो जाता है, वीकली ड्राइव्स स्टार्ट हो जाती हैं। और इस कोर्स का जो प्राइस है thirty thousand plus G S T है, यानी बहुत कम प्राइस में ये सारी चीज़ आपको प्रोवाइड की जा रही हैं। और यहाँ पे पोस्ट पेड यानी कोर्स कंप्लीट करने के बाद भी फी देने का यहाँ पे प्रोविजन है, तो वो भी आप लोग के लिए प्लस पॉइंट हो सकता है। अगर हायरिंग पार्टनर्स के बारे में बात करें तो बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज यहाँ से हायर कर रही हैं, जैसे डेलॉयट हो गया, ई वाई हो गया, गैनपेट हो गया, पेप्सिको हो गया, H D F C bank, MedPlus. और यहाँ पे जो सी टी सी रेंज है पाँच लाख से पच्चीस लाख तक की सी टी सी आपको आसानी से मिल सकती है। ये जो प्लेटफॉर्म है अपने बिहाफ पे स्टूडेंट्स के लिए सैलरी निगोशिएट करता है, जिससे कि उनको अच्छी से अच्छी सैलरी मिल सके और इंटरव्यूज वगैरह सारा कुछ स्केड्यूल किया जाता है इस प्लेटफॉर्म के द्वारा ही। तो बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, इनके अलमनाइज को भी आप लोग चेक कर सकते हो। बहुत अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स यहाँ से पास आउट हुए हैं और उनके बारे में भी पढ़ सकते हो, उनसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो और उनसे इस प्लेटफॉर्म के बारे में भी आप लोग पूछ सकते हो।
दोस्तों कोर्स के बारे में बताऊं तो इनका नेक्स्ट कोहॉर्ट स्टार्ट होने वाला अभी twenty six of March twenty twenty three से। और यहाँ पे जो पोस्टपेड मॉडल है उसके फी के बारे में बताऊं तो आपको अपफ्रंट देना होता है ट्वेंटी थाउजेंड, प्लस जब आप कोर्स कंप्लीट करते हो तो ten percent of your annual C T C इनको देना होता है, that's it. और इसके बाद आपको कोई भी अमाउंट नहीं देना होता है। कोर्स में रजिस्ट्रेशन करने के लिए बहुत सिंपल सा प्रोसेस है, आपको जो लिंक दिया मैंने डिस्क्रिप्शन में उसको फॉलो करना है, वहां से अप्लाई करना है, अपना एलिजिबिलिटी चेक करना है, उसके बाद आपको एक पेमेंट मॉडल सेलेक्ट करना है, अपफ्रंट आपको फी देना है या फिर आपको पोस्टपेड में जाना है। उसके बाद आप इनरोल करके कोर्स को स्टार्ट कर सकते हो। कोर्स में सारी टेक्नोलॉजी जो भी एडवांस टेक्नोलॉजीज हैं सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में वो भी आपको सिखाई जाती हैं। सारा कुछ मैंने लिंक इनका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से चेक कर सकते हो और ऑडिन स्कूल के फुल स्टैक डेवलपमेंट कोर्स में इनरोल कर सकते हो। दोस्तों अब जो तीसरी स्किल है वो है सोर्स कंट्रोल या फिर वर्जनिंग। देखो आप जब सॉफ्टवेयर लिखते हो तो एक आपने पहला वर्जन लिख लिया, जब सेकंड वर्जन आप लोग उसका लिखते हो उसमें कुछ ना कुछ अपग्रेडेशन करते हो। तो इन चीजों को मेंटेन करना, कोड को लिखना, कोड को सेव करके रखना, अगर कुछ उसमें अपग्रेडेशन होता है तो उसको मेंटेन करना, ये सारी चीजें भी आपको आनी चाहिए। और इन चीजों के लिए बहुत अच्छी अच्छी सॉफ्टवेयर्स हैं और आजकल की कंपनीज इन पे बहुत ज़्यादा फोकस करती हैं। वो जरूर से आपसे पूछती हैं कि आपको वर्जनिंग के बारे में नॉलेज है कि नहीं, सोर्स कंट्रोल के बारे में नॉलेज है कि नहीं। अगर आपको इसके बारे में नॉलेज नहीं है तो अभी से ये सारी चीज़ें सीख लो, क्योंकि इंटरव्यूज में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। और दोस्तों अगर वर्जनिंग के बारे में आप लोग को बताऊं तो आपने गिट के बारे में सुना होगा, गिट वर्जनिंग के बारे में सुना होगा। Approx eighty percent companies Git versioning use करती हैं, तो उसको आप लोग सीख सकते हो। और ऐसी बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जो कि वर्जनिंग के लिए यूज होते हैं, तो उनको भी आप लोग सीख सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं आप लोग को रिकमेंड करूंगा कि गिट आप लोग सीख लो, क्योंकि बाकी सारी सॉफ्टवेयर्स गिट से मिलती जुलती होती हैं। तो अगर एक बार आप लोगों ने गिट सीख लिया तो आप लोग अदर सॉफ्टवेयर्स पे भी हैंड्स ऑन बहुत आसानी से कर सकते हो और आप लोग कंपनीज में इंटरव्यूज भी क्रैक कर सकते हो अगर इनसे रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस पूछा जाता है तो। दोस्तों अब हम बात करते हैं अपने चौथे स्किल के बारे में जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, वो है टेक्स्ट एडिटर्स। जैसे ही आप लोगों ने टेक्स्ट एडिटर का नाम सुना, आप लोग यही सोच रहे होंगे कि यार इसमें क्या सीखना है, टेक्स्ट एडिटर में क्या सीखना है। तो जितने भी सॉफ्टवेयर डेवलपर होते हैं उनको कोई ना कोई एक टेक्स्ट एडिटर यूज करना होता है जिसमें वो अपना कोड लिख सकें, कोड लिख के सेव कर सकें और उसको आगे प्रोडक्शन में भेज सकें। लेकिन मार्केट में बहुत सारे टेक्स्ट एडिटर्स हैं और बहुत सारे नॉन कोडर स्टूडेंट्स भी या फिर एम्प्लॉयज भी टेक्स्ट एडिटर यूज करते हैं अपने पर्पसेस के लिए। लेकिन आपको कौन सा टेक्स्ट एडिटर यूज करना है ये आप पे डिपेंड करता है। बहुत सारे टेक्स्ट एडिटर हैं जैसे नोटपैड प्लस प्लस है, सबलाइम टेक्स्ट है, विजुअल कोड है।
ये सारे टेक्स्ट एडिटर हैं, इनको सीखने के लिए बहुत ज्यादा आपको टाइम नहीं देना है, लेकिन आप अपने प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना चाहते हो, बहुत फास्ट आप लोग कोड लिखना चाहते हो, तो इनके शॉर्टकट्स को आपको याद करना होता है, शॉर्टकट्स के बारे में समझना होता है। तो अगर आपको इनके शॉर्टकट्स के बारे में पता है तो आप अपने प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज कर सकते हो, बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ सकता है अगर आप कोड लिख रहे हो और आपको इनके शॉर्टकट्स के बारे में पता है। विजुअल स्टूडियो कोड हो गया या फिर नोटपैड प्लस प्लस हो गया, इनके बारे में अच्छे से आपको नॉलेज है तो बहुत आसानी से आप लोग कोड भी लिख पाओगे। दोस्तों अब हम बात करते हैं अपने पांचवें स्किल के बारे में जो है I D E. I D E का मतलब होता है integrated development environment. Integrated development environment जो होते हैं वहां पे आप लोग कोड को राइट कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो, उनको कंपाइल कर सकते हो, रन कर सकते हो, डीबग कर सकते हो। आप में से बहुत सारे लोगों ने कोड लिखा होगा। पाइथन जब आप कोड लिखते हो तो बहुत सारे लोग जुपिटर नोटबुक यूज करते हैं, पाईचार्म यूज करते हैं, स्पाइडर यूज करते हैं। तो ये जो आईडीज होते हैं आपको इनेबल करते हैं कि वहां पे आप आसानी से कोड लिख सको। बहुत सारे लोगों ने सी प्लस प्लस का कोड लिखा होगा तो आपने कोड ब्लॉक्स यूज किया होगा। तो कोड ब्लॉक्स क्या है? आईडीज, जहां पे आप कोड लिख सकते हो। तो ये जो आईडीज हैं इनके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए ताकि आप आसानी से कोड लिख सको, अपने कोड को राइट करके मॉडिफाई कुछ करना है तो वो भी आप आसानी से कर सको, कैसे कंपाइल करना होता है उसका भी नॉलेज आपको हो, कैसे अपने कोड को डिबग करना है उसका भी आपको नॉलेज है। दोस्तों कौन सा आईडी आपको यूज करना चाहिए ये डिपेंड करता है आप कौन सा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज कर रहे हो। जैसे आप सी प्लस प्लस यूज करते हो तो आप कोड ब्लॉक्स में कर सकते हो, अगर आप पाइथन यूज कर रहे हो तो आप पाईचार्म यूज कर सकते हो, जुपिटर नोटबुक यूज कर सकते हो। अगर आप लोग जावा में कर रहे हो तो इंटेलिजे आइडिया यूज कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे आईडीज हैं जैसे एक्लिप्स हो गया वो भी यूज कर सकते हो। तो ये आप पे डिपेंड करता है, आप जिस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में काम कर रहे होगे उसका आईडी आपको आना चाहिए, उसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। दोस्तों अब हम बात करते हैं आज के लास्ट और सिक्स्थ स्किल के बारे में जो कि बहुत जरूरी है। जैसे डेटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिदम जरूरी था वैसे ही ये स्किल भी जरूरी है। इसके बिना तो सॉफ्टवेयर डेवलपर जीरो है और वो कुछ नहीं कर पाएंगे। लिटरली अगर आपको इसका नॉलेज नहीं है तो आपको जॉब नहीं मिल पाएगी। जैसे मैंने शुरू में बोला ना, आपको डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम आना ही चाहिए, अगर वो नहीं आता है तो फिर आप भूल जाओ कि आपको जॉब मिलने वाली है। वैसे ही अगर आपको सिक्स्थ स्किल जो है डेटाबेसेस, अगर आपको डेटाबेसेस के बारे में नॉलेज नहीं है दोस्तों तो भूल जाओ आपको जॉब मिलने वाली है। और अगर आपको जॉब मिल गई तो ये स्किल अगर नहीं आता है तो आप भूल जाओ आप काम भी कर पाओगे। क्योंकि आप सिंपल सी बात एक समझो, जब कोई भी प्रोडक्ट बनाया जाता है, जब कोई सॉफ्टवेयर डेवलपर कोई प्रोडक्ट को बनाता है तो जो भी चीजें वो इसको स्टोर करनी होती है उसको वो डेटाबेसेस में स्टोर करता है। अगर आपको डेटाबेसेस के बारे में ही नॉलेज नहीं है तो आप अपने सॉफ्टवेयर को डेटाबेसेस से कैसे इंटीग्रेट कर पाओगे, कैसे डेटाबेसेस के साथ काम कर पाओगे। तो आपको डेटाबेसेस के बारे में नॉलेज होना जरूरी होता है। बहुत सारे डेटाबेसेस हैं जैसे पोस्टग्रेस है, माइस्क्यूएल है, ओरेकल है, कैसेंड्रा है, रेडिस है, बहुत सारे डेटाबेसेस हैं और हर कंपनी में डिफरेंट डेटाबेस यूज होता है। तो आपको करना क्या चाहिए, जो डेटाबेसेस के कोर कॉन्सेप्ट्स हैं उनको सीखना चाहिए और इसके साथ साथ जो डिफरेंट डेटाबेसेस हैं जैसे पोस्टग्रेस हो गया उसके बारे में नॉलेज ले लो, MySQL हो गया, ओरेकल हो गया, ये सारे जो डेटाबेसेस हैं कहीं ना कहीं एक दूसरे से इंटरलिंक्ड होते हैं, इनके जो सिंटेक्सेस होते हैं थोड़े बहुत एक जैसे होते हैं, तो उनको आप सीख सकते हो। थोड़ी बहुत चीज़ें डिफरेंट होती हैं तो उनको भी आप लोग सीख सकते हो। मैक्सिमम डेटाबेसेस के बारे में सीखने का कोशिश करो और जो स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज है एस क्यू एल, उसके बारे में भी आपको जरूर से पता होना चाहिए, क्योंकि लगभग अस्सी परसेंट जो कंपनीज हैं, जो एम्प्लॉयज हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स हैं, वो एस क्यू एल ही यूज कर रहे होते हैं। तो एस क्यू एल बहुत ज़्यादा यूज में होता है, तो एस क्यू एल के बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए। तो दोस्तों ये थे सिक्स बहुत ही इन डिमांड एसेंशियल स्किल्स जो आपको सॉफ्टवेयर डेवलपर बनाती हैं और सॉफ्टवेयर डेवलपर की जॉब्स के लिए आप इंटरव्यूज देने जा रहे हो तो उनको क्रैक करने में आपको आसानी दिलाती हैं। तो दोस्तों ऐसी ही वीडियोस अगर आप लोग देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कमेंट करके बताना ये वीडियो आपको कैसी लगी, और ऐसी ही वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके। तो गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, have a good day, stay home, stay safe and keep learning. Thank you.